Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, आप यहाँ देख सकते हैं आवेदन सत्रह हजार पाँच सौ अट्ठाईस, तेरह हजार का ही आएगा मेरिट लिस्ट। फ्रेंड, मैं बात कर रहा हूँ बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर पीजी का जो फॉर्म अप्लाई हुआ है एडमिशन के लिए, उसको लेकर। चलिए क्या कुछ अपडेट निकल कर आई है हम लोग देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ लिखा हुआ है बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय में पीजी एडमिशन के लिए सत्रह हजार पाँच सौ अट्ठाईस छात्रों ने ऑनलाइन आवेदन किया है, लेकिन विश्वविद्यालय की ओर से तेरह हजार छात्रों के आवेदन पर ही मेरिट लिस्ट आएगी। आखिर क्या कारण है, चलिए जानते हैं। आवेदन में अधिक अंक भरने का खामियाजा करीब साढ़े चार हजार छात्रों को भुगतना पड़ेगा। इन छात्रों के आवेदन को अलग कर मेरिट लिस्ट तैयार करेगी विश्वविद्यालय। अधिक अंक भरने वाले छात्रों का एडमिशन कराने का मौका नहीं मिलेगा। विश्वविद्यालय की ओर से स्पष्ट किया गया है कि ऐसे छात्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। विश्वविद्यालय की ओर से 20 जून के बाद मेरिट लिस्ट आ जाएगी। U M I S coordinator doctor Lalan Kumar Jha ने कहा कि पीजी सत्र 20-22 के लिए कुल सत्रह हजार पाँच सौ अट्ठाईस आवेदन विश्वविद्यालय को प्राप्त हुए। इनमें साढ़े चार हजार ऐसे आवेदन हैं जिन्हें कई तरह की गलतियां की है। कई छात्रों के आवेदन में स्नातक का जो अंक पर अपलोड किया गया है और अप्लाई के दौरान खुद से जो अंक भरना था उसमें अंतर पाया गया है। पाँच से दस फीसदी छात्रों का अंतर मिला है। छात्रों ने जो खुद से फॉर्म भरा उसमें अंक पत्र की तुलना में अधिक अंक स्नातक में बताया। इसके कारण इन छात्रों के आवेदन को अलग किया गया है। ऐसे छात्रों को विश्वविद्यालय की ओर से फॉर्म संशोधन करने का भी मौका दिया गया था, लेकिन सुधार नहीं किया गया। विश्वविद्यालय का कहना है कि मैं आप सभी को सुधार करने का भी मौका दिया था, लेकिन आप सभी ने सुधार नहीं किया। इसको लेकर आपका जो है मेरिट लिस्ट पर विचार नहीं किया जाएगा, आपका फॉर्म अलग छांट दिया गया है। इसके अलावा छात्रों ने स्ट्रीम स्ट्रीम भी बदला है, कुछ विषयों में इस तरह की छूट दी थी। उन्होंने कहा कि 20 जून के बाद पीजी में एडमिशन के लिए मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। जिन विषयों में सीटें बचेगी उनकी तीसरी बार मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो, तो फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।